ये तकलीफ हमें इस बात से है कि आखिर हमारे देश की सीमाएं इतनी असुरक्षित कब से हो गई। अगर Sachin अगर कोई मुस्लिम होता, यही Sachin, आज Sachin जो भी है, मीना है या ठाकुर है, हिंदू है, अगर Sachin कोई Sachin के जगह पे शोएब होता कोई, तो अब तक तो उसके सातों कुर्सी को अब तक आतंकवादी घोषित कर मोदी जी जाके इनविटेशन दिए थे क्या, या मोदी जी वीजा पहुंचाए थे seema haidar को? इस प्रकार से seema haidar ने बिल्कुल मोदी जी के करेजा पे ऐसा लात मारा कि मोदी जी पस्त हो गए। seema haidar यही कांग्रेस के सरकार रहते भर में अगर हिंदुस्तान में प्रवेश करती तब तो जोगी जी का प्रवचन चालू हो जाता, तब तो मोदी जी का प्रवचन चालू हो जाता। नफरत की जो दुनिया है, नफरत की जो वातावरण है, वो अब हिंदुस्तान से मिटने वाली है, यानी भाजपा जाने वाली है।
पहले भी तो सानिया मिर्जा जब पाकिस्तान के क्रिकेटर से शादी कर सकती है तो फिर seema haidar Sachin से क्यों नहीं शादी कर सकती?
कहीं ना कहीं देश में पुनः पुलवामा जैसी घटना करने की साजिश भाजपा ही लोग कर रहे थे और इसीलिए ये लोग चुप्पी साधे हुए हैं।
देश में अभी दो ही चीज चल रहा है, एक तो एसडीएम ज्योति मौर्य और दूसरा पाकिस्तान से भागकर आई seema haidar, जिसको लेकर लोग तरह तरह की टिप्पणियां करते हुए नजर आ रहे हैं। और सबसे खास बात और, और बड़ी बात आपको बता दें कि भारत के कई ऐसे टीवी चैनल्स हैं और कई ऐसे लोग हैं जो जो खुलकर इस बात का समर्थन कर रहे हैं कि एक हिंदुस्तानी ने पाकिस्तानी को बुला लिया अपने यहाँ, जिसको लेकर सारे लोग तो खुश हैं, लेकिन हमारे बगल में जो चेहरा बैठे हुए हैं, हालांकि भोजपुरी गायक है, लेकिन हमेशा हर हर विवाद पे इनका वक्तव्य दिया जाता है। Santosh Renu Yadav जी हैं जो हमेशा प्रतिक्रिया देते हैं और साथ साथ पॉलिटिक्स से भी जुड़े हुए हैं। सारे लोग इस बात से खुश हैं कि seema haidar बट मतलब इंडिया आई है और गदर फिल्म की वो सारी वीडियोज को फिर से एक बार वायरल किया जा रहा है, जिस प्रकार से अमीषा पटेल को हिंदुस्तान में लाया गया था, लेकिन इन्हें बहुत दिक्कत हो रही है और ये लगातार इस बात का विरोध करते हुए नजर आ रहे हैं। तो आइए जानते हैं कि आखिर Santosh Renu जी को इस बात से दिक्कत क्यों है। Santosh Renu जी, पहले तो बहुत बहुत स्वागत करेंगे, कैसे हैं आप?
जी बहुत बहुत धन्यवाद। बढ़िया है एकदम।
अच्छा, seema haidar जो पाकिस्तान की है, जिसको Sachin ने हिंदुस्तान में लाया है, यहाँ आने से इससे आपको क्यों इतनी दिक्कत हो रही है?
नहीं नहीं, तकलीफ हमें इस बात से है कि आखिर हमारे देश की सीमाएं इतनी असुरक्षित कब से हो गई। छप्पन इंच वाले बोला करते थे कि हम बिल्कुल देश की सीमाएं एकदम सुरक्षित कर दिए हैं। एक तरफ चाइना बहुत सारा हमारा एरिया ऑक्यूपाई कर लिया, उस पे भी ये नानुकुर नानुकुर बोले जा रहे थे।
नहीं, नहीं, देश को तो बाहरी तरफ, बाहरी पूरे चारों ओर से देश के को विदेशों से जाके मिलना, चारों तरफ से बाहरी परत से देश को मजबूत करना, यही तो पिछले चौदह मतलब पिछले आठ साल में मोदी जी किए हैं सबसे ज्यादा।
तो मोदी जी जाके इनविटेशन दिए थे क्या, या मोदी जी वीजा पहुंचाए थे seema haidar को?
तो seema haidar तो कह रही है कि हम नेपाल के रास्ते से बिहार ये हिंदुस्तान आए हैं।
तो हिंदुस्तान में घुस गई ना, मतलब मोदी जी का वो जो छप्पन इंच वाला सीना था उसमें छेद हो गया ना।
हम्म हम्म
छेद तो कर दी ना, तो अब तो ये चौकीदार कमजोर हैं, इस बात को पूरे देशवासी जान गए।
हम्म।
आप भी कहिएगा ना कि चौकीदार का
लेकिन seema haidar प्यार की थी, सात समंदर लांघ के आई है बेचारी इतना दूर से, तो क्या दिक्कत है?
तो सात समंदर लांघ के आई है, ये तो एक तरीके से संकेत भी है, एक तरीके से संकेत भी है, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों संकेत है। ये भी संकेत हो गया कि जिस प्रकार से नफरत के बाजार में हम मोहब्बत की दुकान का पहला सेंटर खोल दिया कर्नाटक में राहुल गांधी जी, वो उसी मोहब्बत की दुकान को देख करके सीमा को भी लगा कि भाई चलो अब नफरत की जो दुनिया है, नफरत की जो वातावरण है, वो अब हिंदुस्तान से मिटने वाली है, यानी भाजपा जाने वाली है। अब भाई मोहब्बत, प्रेम, सौहार्द की जो बयार है वो हिंदुस्तान में बहेगी।
यार इससे पहले भी तो सानिया मिर्जा जब पाकिस्तान के क्रिकेटर से शादी कर सकती है तो फिर seema haidar Sachin से क्यों नहीं शादी कर सकती?
पाकिस्तान के क्रिकेटर से शादी की सानिया मिर्जा, ये उनका निजी फैसला था, अच्छी बात है, लेकिन ये बातें कोई सीमा में घुस करके नहीं हुआ था, ये घुसखोरी करके नहीं हुआ था, घुसपैठी करके नहीं हुआ था। लेकिन जिस प्रकार से seema haidar ने बिल्कुल मोदी जी के करेजा पे ऐसा लात मारा कि मोदी जी पस्त हो गए हैं।
लेकिन योगी जी की सरकार है वहाँ पे, यूपी में ही देखा जाए तो भले दिल्ली से सटा हुआ जगह है वो, लेकिन यूपी में ही है प्रॉपर, और यूपी में योगी जी की सरकार है, उनको तो कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा है।
योगी जी को प्रॉब्लम कहाँ से होगा? योगी जी को प्रॉब्लम कहाँ से होगा?
तो आपको क्यों प्रॉब्लम?
अगर seema haidar यही कांग्रेस के सरकार रहते भर में अगर हिंदुस्तान में प्रवेश करती, तब तो योगी जी का प्रवचन चालू हो जाता, तब तो मोदी जी का प्रवचन चालू हो जाता, है ना। लेकिन चूंकि भाई चोरे चोर मौसेरा भाई, योगी जी वही, मोदी जी वही, अमित शाह जी वही, तो दर्द केकरा होई भाई? जो देशभक्त होगा उसी को ना तकलीफ होगा कि हमारे देश की सीमाएं इतनी असुरक्षित क्यों हुई, इतनी कमजोर क्यों हुई।
तो क्या लगता है आपको seema haidar यहाँ नहीं आना चाहिए, यहाँ नहीं आनी चाहिए थी?
आना चाहिए या नहीं आना चाहिए, ये घुसपैठ करने की जो ताकत seema haidar को प्राप्त हुआ, ये कहीं ना कहीं हमारे वज़ीर आज़म की ये नाकामी है। ये उनकी कहीं ना कहीं सीमाओं को लेकर के जो गैर जिम्मेदाराना जो रवैया है उनका, हमेशा सिर्फ डींग हाँकना। आप बताइए कि इतनी बड़ी सुरक्षा में सेंध लगी है हिंदुस्तान की, आप इस बात को मत बोलिए, हिंदुस्तान की सुरक्षा में ये सेंध है। एक seema haidar नहीं बल्कि उसके साथ चार चार बच्चे आए हैं साथ में।
हम्म, हम्म, बिल्कुल।
इतनी बड़ी सुरक्षा में सेंध, अभी तक गृह मंत्री क्या कर रहे हैं, उनको इस्तीफा क्यों नहीं लिया गया? अभी तक रक्षा मंत्री क्या कर रहे हैं, उनका इस्तीफा क्यों नहीं लिया गया?
वो तो समर्थन कर रहे हैं ना इस बात का, इस्तीफा क्यों देंगे?
जैसे वही चीज होता है ना, जब नहीं मिले कुछ तो ये अंगूर खट्टे हैं, वो तो समर्थन तो करेंगे ही ना, क्योंकि
इनफैक्ट जितने भी टीवी चैनल्स है, बड़े बड़े टीवी चैनल्स है, वो भी इस बात का समर्थन कर रही है।
तो उनकी मौसी ना आई हैं तो, तो अपनी मौसी का समर्थन नहीं करेंगे वो।
अपनी मौसी आई है मौसा के पास, सचिन कौन है? मौसे ना है। यही अगर सचिन अगर कोई मुस्लिम होता, यही सचिन, आज सचिन जो भी है, मीना है या ठाकुर है, हिंदू है, अगर सचिन कोई सचिन के जगह पे शोएब होता कोई, तो अब तक तो उसके सातों कुर्सी को अब तक आतंकवादी घोषित कर दिया जाता।
हिंदू राष्ट्र है ना हमारा, इंडिया हिंदू राष्ट्र है, बनने वाला भी है, घोषित होने वाला भी है, तो कैसे नहीं हमारा इंडिया?
तो मने कौन, मने कौन करें, तो कौन करेंगे हिंदू राष्ट्र?
अरे पूरा मोदी जी और उनके जितने भी लोग हैं वो हो गए। सबसे बड़ा तो एगो धीरेन्द्र शास्त्री जी जो कि दिन रात रात दिन जपते रहते हैं हिंदू राष्ट्र होने वाला है, तो फिर क्या दिक्कत?
हाँ, यही धीरेन्द्र शास्त्री ना जो हमारे देश की खाली जो माने अविवाहित महिलाओं को खाली प्लॉट का नामकरण किया था, दर्जा देता है, है ना, वो ऐसे कह के संबोधित करता है।
हाँ हम्म हम्म
शायद उसकी माँ भी भरी हुई प्लॉट होगी और उसकी बहन जो अविवाहित होगी वो भी खाली प्लॉट होगी।
हम्म,
उसके अनुसार ना कि एक तेज बहादुर यादव, आपको याद होगा, बीएसएफ के जवान, उन्होंने एक शिकायत किया था बीएसएफ में खाना को लेकर के अनियमितता, उनको उनको क्या किया गया, आज वो अपने घर पे है नौकरी छोड़ करके, उनको नौकरी से हटा दिया गया है ना।
बिल्कुल उनके हाँ हम्म हम्म हाँ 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 घर पे बैठे हुए, हाँ हटा दिया गया, बिल्कुल बिल्कुल।
तो एक बीएसएफ के जवान से ज़्यादा seema haidar का मान सम्मान है। इसका मतलब हमारे देश के जवान से seema haidar का मान सम्मान ज़्यादा है भाजपाइयों की नज़र में।
नहीं, इतना दिन तक टिकी हुई है, मीडिया में खुलेआम बयान दे रही है, कभी मुस्कुरा रही है, कभी अपने सचिन के साथ बैठ के मतलब इस तरह की हरकतें कर रही है जो बोलना भी हमें लगता है शोभनीय नहीं होगा। खुलेआम वो सुरक्षित है यहाँ पे और उन्हें समर्थन कहीं ना कहीं बड़े गुटों का मिल रहा है, तभी तो वो इतनी सुरक्षित महसूस कर रही है यहाँ पे।
देखिए, ये कुल मिलाकर के ये मोदी जी, अमित शाह जी, राजनाथ सिंह जी और समस्त भाजपाई लोग, योगी आदित्यनाथ जी, ये सब लोग बिल्कुल बेहोशी अवस्था में चले गए हैं। देश की सुरक्षा किसके हाथ में है यही नहीं पता चल रहा है।
अच्छा, क्या लगता है आपको seema haidar को सच में सचिन से प्यार है या फिर ये सब एक ढोंग है?
अब तो ये बात अब जो देश की इंटेलिजेंस हैं, जो इंटेलिजेंस ब्यूरो जो है, खुफिया विभाग, वो अब बताएंगे ना, क्योंकि अब तमाम एजेंसी, सीबीआई और एनआईए कौन-कौन एजेंसियां हैं जो कि मोदी जी की कठपुतली हैं। अब उन एजेंसियों का यूज सिर्फ तेजस्वी यादव पे करेंगे, सिर्फ लालू यादव पे करेंगे, या देश की सुरक्षा में जो सेंध लगाई उनके ऊपर भी इन एजेंसियों का यूज किया जाएगा? क्या इन एजेंसियों का यूज सिर्फ अजीत पवार को डरा करके महाराष्ट्र गवर्नमेंट में लाने के लिए करेंगे, या seema haidar या जो दूसरे देश से जो अगर बिना परमिशन के अगर जो लोग आ जाते हैं, बिना जानकारी के घुसपैठी करके आ जाते हैं भारतीय सीमा में, उन पे भी ये कानून, ये एजेंसी अपना कुछ कार्रवाई करेगी? ये तो मोदी जी बताएंगे ना, मोदी जी बताएंगे, अमित शाह जी बताएंगे। भाजपाइयों से जाकर के पूछिए, मनोज तिवारी जी से पूछना चाहिए था, रवि किशन जी से पूछना चाहिए था। बड़ा डिंग यशस्वी प्रधानमंत्री, कैसा नहीं यशस्वी प्रधानमंत्री हो, ओकरा से बढ़िया तो हमारे तेजस्वी हैं।
यशस्वी मने इन लोगों भाजपाइयों के यशस्वी से एक लाख गुना, एक करोड़ गुना हमारे बढ़िया तेजस्वी है।
आप बोल रहे हैं तेजस्वी जी बहुत बढ़िया है, मतलब भाजपा पर लाठी चार्ज करवा रहे हैं, लोकतंत्र का हत्या करवा रहे हैं, और आप बोल रहे हैं एक चार गुना बढ़िया तेजस्वी जी, कैसे बढ़िया है?
बिहार पुलिस कुछ कम मारी,
नहीं नहीं, कैसे बढ़िया ही बताइए ना। तो
हर गुना में बढ़िया है, हर मामले में बढ़िया है, नौकरी दे रहे हैं, हैं जो मिचाई बिहार पुलिस पर मिचाई झोंकता है ओकरा बढ़िया से सोटवाइयो रहे हैं।
हम्म, मतलब उठा उठा के फेंक देंगे विधानसभा से, ही लोकतंत्र है।
हाँ, वो आप तेईस मार्च 2021 को जो हुआ था, आप भी तो देखो ना किए होंगे कि महागठबंधन के नेताओं को कैसे फेंका जाता था।
तो इसका मतलब ये थोड़ी ना कि जो वो किए वही चीज ये भी करेंगे,
ला, जब बोया पेड़ बबूल का तो आम कहाँ से खाए हो भाजपाई लोग।
तो फिर फर्क क्या रह जाएगा इनमें और उनमें?
उसमें वो लोग जो थे बिना मतलब के उसमें लाठी डंडा चलाते थे भाजपा के नेता लोग, कानून को हाथ में लेकर के। लेकिन यहाँ पे सबको मान सम्मान बराबर मिला, सबको मान सम्मान, आम जनमानस को भी बराबर मान सम्मान, वर्दीधारी को भी बराबर मान सम्मान। तब तक कुछ नहीं किया गया जब तक कि शांतिपूर्वक अपना वो लोग कार्यक्रम कर रहे थे। जब रोड़ा चलाने लगे, जब जनार्दन सिंह सिग्रीवाल जैसे बुजुर्ग नेता भाजपा के संस्कार को और संस्कृति और सभ्यता को प्रदर्शित करने लगे, उसके बाद बिहार प्रशासन एक्टिव हुई। उसके बाद एक्टिव हुई तो बिहार प्रशासन का मनोबल तोड़ने के लिए, बिहार प्रशासन को अपमानित करने के लिए बिहार प्रशासन के गिरेबान पे मिर्ची का पाउडर झोंक दिया इन मिर्ची चोरों ने। उसके बाद फिर बिहार प्रशासन तो भाई कमजोर थोड़े है।
पे seema haidar को आप कितना हद तक प-, इंडिया में देखना पसंद करेंगे, क्योंकि वो पाकिस्तान से आई है और ये कह रही है कि हम Sachin से बहुत प्यार करते हैं और चार बच्चों के साथ आ गई। क्या लगता है कि वाकई उसको Sachin से प्यार होगा, क्योंकि चार बच्चों को लेकर आई है और उस पति को छोड़कर आई है जिससे उसके चार बच्चे हैं?
ये बात हमें भारतीय इंटेलिजेंस बताए कि क्या सच्ची में वो मोहब्बत के लिए आई है हिंदुस्तान।
नहीं, इसलिए हम ये सवाल आपसे कर रहे हैं कि एसडीएम ज्योति मौर्य वाली जब बात हो रही थी तो एसडीएम ज्योति मौर्य बेवफा हो गई थी पूरे हिंदुस्तान के लिए। क्यों? क्योंकि उन्होंने अपने पति को धोखा दिया था और यहाँ ये अपने पति का घर भी बेचकर आ गई है बारह लाख का, चार बच्चा को भी वहां से छीन कर आ गई और यहाँ आकर बयानबाजी भी कर रही है। लेकिन ज्योति मौर्य इंडिया की थी तो वो बेवफा हो गई थी और ये पाकिस्तान की है तो इसे सराहा जा रहा है।
देखिए, हम किसी भी कीमत पे हम अपने देश की ही बात करेंगे। हम भाजपा ही नहीं है जो हम मैंने विदेश के जाकर के बतिया लेंगे। आ करना कुछ नहीं, टाटा फीस आ सिर्फ मैंने विदेश के बारे में कुछ बोलते रहे, इसके बारे में वो बोलते रहे। हमारे देश की बात हो पहले, हमारी ये इच्छा होती है। तो ज्योति मौर्य की जो भी बात थी वो अपने जगह पे है। seema haidar की जो बात है तो हमें इंटेलिजेंस बताए ना, हमें एनआईए बताए ना, हमें अमित शाह जी बताए ना, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी बताए ना, छप्पन इंच के वजीर आजम नरेंद्र मोदी जी बताएं ना कि क्या वो रियल में मोहब्बत लेकर के आई थी या कोई जासूसी करने के लिए आई है। देश जानना चाहता है। फिर seema haidar हो या कसाब हो, जब कसाब पे जब इतनी बातें उठ सकती है तो फिर seema haidar पे इतनी देर क्यों, इतनी तकलीफ क्यों हो रही है बताने में आपको कि सच्चाई क्या है। इसका मतलब दाल में काला है और कहीं ना कहीं देश में पुनः पुलवामा जैसी घटना करने की साजिश भाजपाई लोग कर रहे थे और इसीलिए ये लोग चुप्पी साधे हुए हैं।
चौबीस में चुनाव भी आने वाला है, कहीं उसका षड्यंत्र तो नहीं है?
बिल्कुल भाजपा कुछ भी कर सकती है। भाजपा चुनाव जीतने के लिए किसी भी हद तक गिर सकती है। आज देश की अर्थव्यवस्था, भाजपा हमेशा कांग्रेस को बोलती है, जिस समय हमें आज़ादी मिली थी उस समय हमारे पास, हमारे कोष में कितना पैसा था? सत्रह सौ साठ करोड़ था मात्र, सत्रह सौ साठ करोड़।
हम्म, हम्म।
भाजपा कहती है कि हमने रक्षा में ये नहीं किया, वो नहीं किया। अरे बुढ़बा का आदमी, बुढ़बका ही करने से होगा, थोथा ही करने से हो जाएगा। सत्रह सौ साठ करोड़ में आप देश चला लीजिएगा, वैसे भारत जैसी समृद्ध देश चला लीजिएगा।
उस समय जनसंख्या भी कम थी।
हैं? जनसंख्या कम थी लेकिन उस समय करेंसी का रेट भी तो कम था। तो आज आप ये समझिए कि सत्रह सौ साठ करोड़ भारत को उस समय मिला था। अंग्रेजों ने क्या किया, आईआईटी बनाया, आईआईएम बनाया, इसरो बनाया, आपके जो रेलवेज है उसका मरम्मतीकरण किया, एयरलाइंस स्थापित किया, और क्या चाहिए यार। उसके बाद बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया। ये कांग्रेस के देन है, ये भाजपाइयों के आका का देन थोड़े है। भाजपाइयों के जब आका आए, व्यापम घोटाला हुआ, उधर कौन घोटाला, फाइव जी घोटाला हुआ, उधर नीरव मोदी आए, उधर कौन अडानी जी आए, ये सब भाजपा का देन है। हैं?
राहुल गांधी को मोदी चोर कहने पे सजा हो चुका है दो साल का, और उनका अथी भी जब्ती हो चुका है, और आप भी फिर कहीं ना कहीं घुमा फिरा के वही बोल रहे हैं, देख लीजिएगा एक बार।
एक सौ चालीस करोड़ जनसंख्या राहुल गांधी के भारत जोड़ो यात्रा में जुड़े थे। मोदी जी की औकात है कि एक सौ चालीस करोड़ जनता को जेल में डाल दें? है कैपेसिटी? भाजपाइयों की कैपेसिटी है तो डाले डाले। और जिस प्रकार से राहुल गांधी को डिस्क्वालीफाई किया गया, जिस प्रकार से राहुल गांधी को अयोग्य ठहराया गया, एक बिल्कुल एक साजिश थी और इसका पर्दाफाश अभी सुप्रीम कोर्ट में मामला गया हुआ है। जो चीफ जस्टिस जो हैं चंद्रचूड़ जी, बिल्कुल इसको देखेंगे और देखिएगा कि सत्य की विजय होती है, राहुल गांधी जीत करके निकलेंगे उस कोर्ट से।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे साथ Santosh Renu Yadav थे, जो लगातार हर मुद्दे पर अपनी पक्ष रखने का काम करते हैं। हमने जानने की कोशिश की पाकिस्तान की seema haidar जो काफ़ी चर्चे में है हमारे पूरे देश में, अगर कुछ चर्चे में चल रहा है सबसे ज़्यादा वो तो सिर्फ और सिर्फ seema haidar चल रही है और सचिन कुमार चल रहा है।
seema haidar को लेकर कई लोग कई तरह के सवाल उठा रहे हैं कि आखिर seema haidar कैसे हमारे देश में पहुंच गई बिना हमारे देश के परमिशन के। देखा जाए तो कहीं ना कहीं ये बहुत बड़ा झोल है जिसको लेकर बहुत तरीके का सवाल भी उठता है। बाकी हमने आपको बताने का कोशिश किया Santosh Renu की बातें कि क्या कहते हैं ये, उसको लेकर कैसा लगा और क्या आपको क्या लगता है वो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली बार फिर से।